दोस्तों, आपने रामानंद सागर का रामायण जरूर देखा होगा। आपको पता ही होगा जब भगवान श्री राम को हुआ था चौदह वर्ष का वनवास, तब वो अयोध्या से चलकर तमसा नदी के किनारे पे रात्रि विश्राम करते हुए और सुबह सुबह आ पहुँचे थे श्रृंगवेरपुर धाम, जहाँ पे उनके परम मित्र निषाद राज गुह रहा करते थे। नमस्कार, मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं हमारा चैनल AASTHA NATURE. भारत में ऐसे कई पौराणिक जगह जिनके बारे में आप जानते न हो, इन सब जुड़े रहस्यों को जानने के लिए हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। श्रृंगवेरपुर उत्तर प्रदेश के प्रयागराज से 36 किलोमीटर दूर लखनऊ रोड पे स्थित है। श्रृंगवेरपुर एक धार्मिक स्थान है। रामायण कालीन जब भगवान श्री राम को चौदह वर्ष का वनवास हुआ था, तब उनके मंत्री आर्य सुमंत जी ने अपने रथ पे बैठाकर यहीं श्रृंगवेरपुर में छोड़ा था और यहीं से भगवान श्री राम मछुआरों के राजा निषाद राज के मदद से राम, लक्ष्मण, सीता एक केवट के सहारे गंगा नदी को पार करके प्रयागराज की ओर चले गए थे। श्रृंगवेरपुर आप प्रयागराज से बस से भी आ सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आने के लिए सबसे अच्छा साधन आप अपने निजी साधन से आएं, ताकि आप सभी जगहों पे आराम से घूम सके। श्रृंगवेरपुर में रामायण काल से जुड़े आपको देखने को मिलेगा ramghat, nishad raj park, nishad raj का किला, ram shyan aashram, ram chaura ghat, श्री राम लक्ष्मण सीता चरण पादुका स्थल, bhairav ghat, sitakund आदि। दोस्तों, आपको सबसे पहले हम दिखाएंगे, बिल्कुल शुरू से शुरू करते हैं श्रृंगवेरपुर का पहला व पावन स्थान, जिसे ramghat के नाम से जाना जाता है। ramghat पे आपको देखने को मिलेगा श्रृंगी ऋषि का आश्रम। श्रृंगी ऋषि भगवान श्री राम के बहनोई थे। इन्हीं श्रृंगी ऋषि के नाम से इस जगह का नाम श्रृंगवेरपुर पड़ा था। श्रृंगवेरपुर को सिंगरौर के नाम से भी जाना जाता है। और इन्हीं श्रृंगी ऋषि के साथ भगवान श्री राम जी की बहन शांता का विवाह श्रृंगी ऋषि के साथ हुआ था, जबकि भगवान राम की बहन शांता का वर्णन रामायण महाभारत में कहीं भी नहीं है।
शांता कौशल्या की पुत्री थी। राजा दशरथ के उस समय कोई भी पुत्र नहीं थे। महर्षि वशिष्ठ ऋषि के कहने पर राजा दशरथ श्रृंगी ऋषि के पास आए थे पुत्र की कामना को लेकर। तब श्रृंगी ऋषि ने इसी जगह पे यज्ञ कराया था। यज्ञ कराने के बाद राजा दशरथ के चार पुत्र राम, लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न हुए थे और इसी ramghat पे श्रृंगी ऋषि का मंदिर भी है। तभी से यहाँ पे जितने भक्त आते हैं पुत्र की कामना लेकर आते हैं। इस श्रृंगी ऋषि के मंदिर में दर्शन करने के बाद लोग पुत्र की कामना करते हैं। इस ramghat पे कार्तिक पूर्णिमा के दिन विशाल मेला लगता है, जिसमें श्रद्धालु आते हैं, भारी मात्रा में इस घाट के किनारे स्नान करते हैं और पूड़ी अखरोट चढ़ाते हैं और प्रसाद के रूप में ग्रहण भी करते हैं। यदि आप भी पुत्र की कामना चाहते हैं तो इस मंदिर में जरूर आए। और इसी ramghat के कुछ दूरी पे मौजूद है निषाद राज का पार्क। दोस्तों, सामने जो विशाल काय भव्य एंट्री द्वार देख रहे हैं, ये है nishad raj park का मुख्य प्रवेश द्वार। इसी द्वार से आप nishad raj park में एंट्री कर सकते हैं। इस पार्क के अंदर भगवान राम और गुहराज निषाद का एक विशाल मूर्ति भी स्थापित है, जो भगवान राम निषाद राज से गहरी मित्रता का प्रमाण है। आप देख सकते हैं, यह वही मूर्ति है जो भगवान राम और गुहराज निषाद एक दूसरे को गले लगाकर मित्रता का प्रमाण दे रहे हैं। दोस्तों, बहुत से लोग आज भी रामायण को गलत मानते हैं। वो लोग सोचते हैं कि रामायण हुआ ही नहीं है, यह रामायण एक कहानी है। लेकिन जब आप श्रृंगवेरपुर में आएंगे तब आपको रामायण से घटित कुछ घटना यहाँ पे देखने को मिलेगा। और इसी पार्क के अंदर भगवान श्री राम, लक्ष्मण, सीता नाव पे सवार होकर केवट राज गंगा नदी पार कराते हुए भी दिखाया गया है। इस चित्र के माध्यम से हमें यह समझ में आता है कि वाकई में रामायण काल के समय में केवट राज ने भगवान राम को यहीं से गंगा नदी पार कराए थे। दोस्तों, यह shringverpur धाम बहुत ही आस्था का धाम धीरे-धीरे बनने वाला है। दोस्तों, यह निषाद राज का पार्क पर्यटकों के लिए बहुत ही भव्य शानदार जगह बनने वाला है। इस पार्क के अंदर आपको कैंटीन भी देखने को मिलेगा, जिसके अंदर आप अपने फैमिली के साथ यहाँ पे रहकर नाश्ता पानी कर सकते हैं। अब हम इस पार्क से कुछ दूरी पे आपको लेकर चलते हैं और दिखाते हैं एक प्राचीन किला, जिस किले को खुदाई के दौरान प्राप्त किया गया है।
लोगों का मानना है कि यह किला निषाद राज का है, लेकिन गवर्नमेंट कुछ और बताती है। आइए जानते हैं। इंदिरा गांधी के कार्यकाल में 1977 से उन्नीस सौ इक्यासी के बीच डॉक्टर बीबी लाल के निर्देश अनुसार यहाँ पे खुदाई की गई। खुदाई के दौरान प्राप्त वस्तुएं 1000 वर्ष पुरानी, यानी कि आज से 2000 साल पहले प्रयोग किए गए मिट्टी के बर्तन, मिट्टी को सपाट करने के लिए धूसर, तांबे के बने तीन बड़े कलश, ऐसी कई वस्तुएं यहाँ से प्राप्त हुई है। यहाँ पे पाए गए आयताकार तालाब शुंग काल के समय के बताए जाते हैं। इस तालाब को पक्के ईंटों से बनाया गया था। इन तालाबों में पानी गंगा नदी से आता था और दूसरी ओर नालियों से चला जाता था। ऐसा बताया जाता है कि गंगा नदी में बाढ़ आने के कारण इस किले में रहने वाले लोग यहाँ से पलायन करके चले गए थे। दोस्तों, यदि आप इतिहास और किले देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे एक ध्वस्त हुआ किला आप देख सकते हैं। यह किला खुदाई के दौरान यहाँ से प्राप्त हुआ है। अब हम आपको लेकर चलते हैं इस किले से लगभग दो किलोमीटर दूर स्थित राम शयन आश्रम, राम चौरा व श्री राम चरण पादुका स्थल दिखाने। आइए चलते हैं। दोस्तों, अब हम आपको पहले दिखाएंगे ram shyan aashram, यानी कि वो जगह जहां पे भगवान श्री राम गंगा नदी को पार करने से पहले एक रात्रि श्रृंगवेरपुर में कहां पे बिताए थे। दोस्तों, आप सामने देख सकते हैं बोर्ड लिखा हुआ ram shyan aashram. आपको इसके अंदर लेकर चलते हैं और वो जगह दिखाते हैं। इस जगह के बारे में ऐसा बताया जाता है कि भगवान श्री राम गंगा नदी पार करने से पहले वो एक रात इसी शीशम वृक्ष के नीचे सोए थे और अगली सुबह इसी आश्रम से लगभग 300 मीटर की दूरी पे मौजूद है ram chaura ghat. इसी घाट से भगवान राम, लक्ष्मण, सीता गंगा नदी को एक केवट के सहारे पार करके चले गए थे प्रयागराज की ओर। और इसी घाट के किनारे भगवान राम, लक्ष्मण, सीता अपने चरण पादुका उतार दिए थे। यहीं से नंगे पांव अपनी सारी यात्रा पूरी किए थे। दोस्तों, यह रामचौरा घाट बहुत ही रहस्यमय व भगवान राम के रामायण काल से जुड़ा हुआ है। आप इस जगह पे जरूर विजिट करें। राम चौरा घाट से लगभग पाँच किलोमीटर दूरी पे मौजूद है bhairav ghat sitakund.
दोस्तों, जब भगवान राम ram chaura ghat से चले थे नाव में सवार होकर, तब वो इसी bhairav ghat से होकर गए थे। यहाँ पे भैरव बाबा का मंदिर भी बना है, आप अंदर जाकर दर्शन भी कर सकते हैं और यहाँ पे रह रहे महाराज जी से भी मिल सकते हैं। इसी भैरव मंदिर के बगल में कुछ ही दूरी पे मौजूद है sitakund. यहाँ पे माता सीता का कुंड भी स्थित है, जो कि काफी गहरा था, जिसे आज के समय में बंद कर दिया गया है। और इसी sitakund के सामने से ही माता सीता गंगा नदी का एक मुट्ठी बालू लेकर गंगा नदी के उस पार जाकर कुरई थी। और आप यहाँ आकर पता भी करेंगे, इस गांव का नाम कुरई भी पड़ गया था। जिस बालू को माता सीता ने अपने मुट्ठी से यहाँ पे कुरई थी, आज भी यहाँ पे एक बालू का टीला बन गया है। लोग बताते हैं कि यहाँ पे कितने भी बाढ़ आ जाएं, यह टीला नहीं हटता है, ऐसा मानना है। और आज भी यह टीला मौजूद है, आप जाकर कुरई गांव में देख सकते हैं। गंगा पार होने के पश्चात माता सीता गंगा माता से बोली थी, जब मैं कुशल मंगल अपने पति व देवर के साथ लौटेंगे तब आपकी पूजा एक बार फिर से मैं करूंगी। तब माँ गंगा बाहर निकलती हैं और उन्हें आशीर्वाद देती हैं। तो मेरे दोस्तों, ये रहा श्रृंगवेरपुर का रामायण काल से जुड़े कुछ घटना। यदि आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।